हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Study Sirji में। दोस्तों आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं उत्तर प्रदेश बीएड को लेकर के बड़ा बदलाव आ रहा है। जी गाइस, उत्तर प्रदेश बीएड को लेकर के बड़ी खबर आ रही कि आखिरकार किस हिसाब से या कैसे तैयारी की जा रही है कि आपके एग्ज़ाम को लेकर, प्रवेश एग्ज़ाम को लेकर जितने भी अभ्यर्थी यहाँ पर लगभग चार लाख, आपको बता दें चार लाख इकतीस हज़ार लोगों ने फॉर्म फिलअप किया है। आप अगर बात करें तो लगभग लगभग साढ़े चार लाख कह सकते हैं मोटे हिसाब से, तो साढ़े चार लाख लोगों ने फॉर्म फिलअप किया है। ऐसे में देखना कि इनका एग्ज़ाम कैसे कराया जाएगा। फिलहाल आपको बता दें आपके लिए जो है बड़ी खबर निकल के आ रही क्या कि आपके सेंटर की संख्या बढ़ा दी गई है और आपके जो भी एग्ज़ाम कराए जाएंगे सबको होम डिस्ट्रिक्ट रहेगा, सबका होम डिस्ट्रिक्ट रहेगा, किसी को कहीं भाग दौड़ करने की ज़रूरत नहीं है। सबको नियरेस्ट एग्ज़ाम सेंटर दिए जाएंगे ताकि आप आसानी से अपने एग्ज़ाम सेंटर पर आसानी से पहुंच जाए, वहां पर सारी व्यवस्थाएं रहेंगी। तो गाइस वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक ही निवेदन, अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ऑल पे क्लिक करके, जिससे कि मेरे सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। किसी भी लेटेस्ट यूनिवर्सिटी की इन्फॉर्मेशन अगर आपको चाहिए तो आप ज़रूर कमेंट करिए, और अगर किसी भाई बंधु का कमेंट का अगर आंसर नहीं दे पाते हैं तो इसके लिए सॉरी, क्योंकि लगभग प्रयास रहता है कि सभी के आंसर दे पाएँ, लेकिन अगर किसी कारणवश नहीं अगर आपके कमेंट का आंसर दे पाते हैं या फिर आपके कमेंट को ध्यान नहीं दे पाते, पढ़ नहीं पाते, तो इस चीज़ को लेकर के आप जो है नाराज़ मत होइए। क्यों? क्योंकि काफ़ी लोग कमेंट करते हैं और इतने लोग का कमेंट आता है तो शायद है कि सब पर नज़र पड़ पाना और इन्फॉर्मेशन भी देना रहता है कि लेटेस्ट अपडेट क्या आ रही है, तो ऐसे में व्यस्तता रहती है, तो हो सकता है कि आपके कमेंट का अगर आंसर ना दे पाए तो इसको लेकर के आप नाराज़गी ना जताइए। फिलहाल चैनल से आप मेरे जुड़ जाइए। आपको बता दें बीएड प्रवेश परीक्षा को लेकर के बड़ी खबर जो है, परीक्षा में बड़े बदलाव किए गए। सेंटर जैसा कि आप सभी को बता दें नौ सौ तीस सेंटर थे और ऐसे में नौ सौ तीस सेंटर पर पूरी तरीके से छात्रों की संख्या साढ़े चार लाख जो है वो बिल्कुल नहीं आ पा रही थी। जी गाइस, लगभग साढ़े चार लाख छात्र हैं, तो ऐसे में बिल्कुल नहीं आ पा रही थी। अब देखना है कि कितने नए सेंटर बनाए गए हैं, तो आइए डिटेल में आपको देखते हैं कि क्या बदलाव हुआ, कैसे इनकी तैयारी चल रही है। गाइस यहाँ से आप देख पा रहे होंगे नौ अगस्त को प्रस्तावित बीएड प्रवेश परीक्षाएं, जैसा कि आप सभी को पता है नौ अगस्त को प्रस्तावित की गई है। आगामी पच्चीस जुलाई तक आपके आने वाले, जैसा कि आज आपको बता दें बाईस जुलाई है, तो पच्चीस जुलाई लगभग दूसरे तीसरे दिन आपका जो है कल चौबीस तेईस होगा, परसों चौबीस, फिर वही लास्ट डेट पे पच्चीस आ रहा है। तो फिलहाल पच्चीस जुलाई तक आपके एडमिट कार्ड जारी कर दिए जाएंगे। ऑफिशियल वेबसाइट पर, सरकारी रिजल्ट पर भी जाके आप देख सकते हैं। इसको लेकर लखनऊ विश्वविद्यालय ने तैयारी शुरू कर दी है। कोरोना संक्रमण को देखते हुए प्रयास किया गया है कि अभ्यर्थियों को परीक्षा उनको जो है ज़्यादा सफ़र न कर, करना पड़े और उनको नज़दीकी केंद्र बनाया जाएगा, जैसा कि उन इसके लिए उनके गृह गृह जनपद में भी परीक्षा कराई जाएगी। और आपको बता दें डिस्ट्रिक्ट चेंज करने का जो ऑप्शन भी आया था, आपने चेंज किया होगा तो आपको नियरेस्ट स्कूल भी अलॉट किया जाएगा। और यहाँ जो इस बार परीक्षा केंद्र बनाए गए हैं वो सरकारी और राजकीय विश्वविद्यालय ही बनाए गए, विद्यालय बनाए गए हैं। तो आपको बता दें परीक्षा में शामिल होने वाले लगभग साढ़े चार लाख या चार लाख इकतीस हज़ार अभ्यर्थियों ने पंजीकरण कराया है। ऐसे में परीक्षा के लिए प्रदेश में लगभग एक हज़ार नवासी, जी गाइस एक हज़ार नवासी केंद्र बनाए जा रहे हैं। अब ऐसे में खास बात यह है कि इस बार सिर्फ राजकीय और सरकारी सहायता प्राप्त संस्थानों को ही केंद्र बनाया जा रहा है। प्रदेश राज्य समन्वयक प्रोफेसर अमिता वाजपेयी ने बताया कि कोरोना को देखते हुए सभी राज्य सभी परीक्षा केंद्रों पर सुरक्षा व्यवस्थाएं की गई हैं। केंद्र पर सैनिटाइजेशन सैनिटाइजेशन प्रभारी तैनात किया जाता जाएगा। थर्मल स्कैनिंग की व्यवस्था भी की जाएगी आपके लिए और वहां पर थर्मल स्कैनिंग और अन्य औपचारिकताओं में लगने वाले समय को ध्यान रखते हुए अभ्यर्थियों को एक घंटा पहले रिपोर्ट करना होगा। तो आप इस बात से एकदम अवेयर हो जाइए। आपको नौ पच्चीस जुलाई को एडमिट कार्ड जारी हो रहा है, नौ अगस्त का आपका जो पेपर डिक्लेयर है, डेट एग्जाम डेट, यहाँ एक हज़ार नवासी केंद्र बनाए जा रहे हैं। चार लाख लगभग आपको बता दें चार लाख इकतीस हज़ार स्टूडेंट आ रहे हैं। एक घंटे पहले पहुंचना है, इतनी बातें आपको ध्यान देनी है। फिलहाल ये सारी बातें आप ध्यान दीजिए। और यहाँ पर एग्ज़ाम हॉल में जैसा कि नज़दीकी सेंटर बनाया गया है, इस वजह से शायद कोई प्रॉब्लम नहीं हो सकती आपको लेकर के। एग्ज़ाम हॉल में आपको पूरी तरीके से एक घंटे पहले जाना है ताकि आपका थर्मल स्क्रीनिंग और जो भी है व्यवस्थाएं वहां पर आप समझ सकें और आपका आसानी से विद सोशल डिस्टेंसिंग एग्ज़ाम कराया जाए। तो गाइज़ ये थी आपको लेकर के जो बड़ी खबर हमने आपको बताया। उम्मीद करते हैं आप सारी बात समझ गए होंगे। फिलहाल अगर कोई प्रॉब्लम होती तब भी आप कमेंट कर सकते हैं। अगर किसी भी परिस्थिति, किसी भी सिचुएशन, किसी भी कंडीशन को लेकर के आपको अगर प्रॉब्लम हो रही तो आप कमेंट कर सकते हैं। फिलहाल आप अपनी पढ़ाई कंटिन्यू करिए, क्योंकि बीएड में आप सभी को पता है आप जो है प्राथमिक विद्यालय में भी रखे जा रहे हैं बीएड। इस वजह से बीएड में पूरी तरीके से बीएड करने के लिए छात्रों की जो संख्या है बढ़ती चली जा रही है। और चित कर दें तो आपको बता दें पहले लगभग 200, 220 या 230 पर आपको मिल जाते थे जो है कट ऑफ जो है गवर्नमेंट कॉलेज, लेकिन अब ये शायद है कि अगर आप जनरल कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको कम से कम 220 की जगह आपको 280 या 200 300 तक भी आपको जाना पड़ेगा लगभग साढ़े चार सौ में। तो ऐसे में आप 300 प्लस अगर रहेंगे तो गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा। तो आप पढ़िए, वैसे भी लॉकडाउन पूरी तरीके से मानसिक प्रेशर बनाया हुआ है, इसमें जो पढ़ाई कर दिया उसको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा। काफ़ी लोग तो इसमें भयभीत भी हुए हैं, अब पढ़ाई करना स्टार्ट किए होंगे क्योंकि इसकी कई डेट कैंसिल की गई। तीस, तीसरी बार जी गाइस ये तीन बार की डेट बदलाव कर गए, नाइन, नाइन अगस्त को क्लियर किया गया है। तो ये थी पूरी बात का, इस उम्मीद करते हैं आप पूरी बात समझ गए होंगे। फिलहाल अपनी तैयारी करिए जिससे आप अच्छे मार्क्स गेन कर सकें और सरकारी कॉलेज मिल सके। तो आप सभी के साथ मेरी शुभकामनाएं, आप ताकि अच्छा मार्क्स करें। Best of luck every every person. फिलहाल थैंक यू गाइस, मिलते हैं नए वीडियो में नए नोटिस नए टॉपिक के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।